साल उन्नीस सौ पैंसठ और साल उन्नीस सौ इकहत्तर, ये दो साल में राष्ट्र स्तर पर कई सारी घटनाएं हुई, लेकिन अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर एक ऐसी घटना हुई जिसे करोड़ों लोग आज भी याद करते हैं, और वह है भारत पाकिस्तान युद्ध। यह बात किसी से छुपी नहीं कि इन दो देशों में मैत्री संबंध पल दो पल का ही है, और पाकिस्तान की तरफ से तो यह पल दो पल भी सिर्फ दिखावा है। और रही बात शत्रुता की, तो आज के दिन तक बॉर्डर पर बम और गोलियां द्वारा वह प्रस्तुत होते ही हैं। जहां हकीकत में भारत देश विश्व को ज्ञान और सेवा प्रदान करता आ रहा है, वहां दूसरी तरफ पाकिस्तान एक ऐसा देश है जो भारत पर आक्रमण कर राज करने के सपने देखता है। उन्नीस सौ पैंसठ और उन्नीस सौ इकहत्तर में जहां लाखों सैनिकों ने अपना सब कुछ समर्पित किया, वहीं दूसरी तरफ पर्दे के पीछे भारत माता के न जाने कितने वीर पुत्र और पुत्रियों ने जान की बाजी लगाकर भारत माता के लाल और अपने सैनिक भाइयों की सहायता की। इन सब में से भारत माता का एक ऐसा पुत्र भी था जिनके परिचय में वीर शब्द घुटने टेक दे। इनके सही निर्णय और चतुर बुद्धि ने भारत को युद्ध में जीत दर्ज करवाने में अपना अहम योगदान दिया। इस वीर और चतुर योद्धा का नाम है RANCHODDAS PAGI. गुजरात की धरती पर दुश्मन से लोहा लेने वाले RANCHODDAS PAGI आखिरकार कौन थे, जानने के लिए बने रहिए आज के इस वीडियो में। सत्ताईस मई उन्नीस सौ चौसठ भारत के प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू की मृत्यु हुई। भारत की अर्थव्यवस्था बुरी तरह से डगमगा गई। ऐसे विकट परिस्थिति को संभालने के लिए देश की कमान श्री लाल बहादुर शास्त्री को मिली। भारत की इस गंभीर परिस्थिति को पाकिस्तान जानता था और इस परिस्थिति का फायदा उठाने के फिराक में था। Pakistan minister of foreign affair Zulfikar Ali Bhutto ने पाकिस्तान प्रेसिडेंट अयूब खान को भारत पर हमला करने का प्रस्ताव रखा। जुल्फिकार भुट्टो का मानना था कि साल उन्नीस सौ बासठ भारत चीन युद्ध में भारत की हार से उनकी सेना का मनोबल टूट गया होगा। और तो और नए प्रधानमंत्री लाल बहादुर शास्त्री आर्थिक, सैन्य एवं विभिन्न समस्या को सुलझाने में लगे होंगे। ऐसी परिस्थिति में भारत से युद्ध करके कश्मीर को भारत से छीना जा सकता है। कश्मीर का नाम सुनते ही अयूब खान किसी लालची कुत्ते की तरह बात मान गया। पाकिस्तान फौज बड़े स्केल पर युद्ध लड़ने को तैयार हो गई। पाकिस्तान फौज के अफसरों का मानना था कि अगर कश्मीर चाहिए तो सबसे पहले बॉर्डर पर बसे भारत के अन्य स्थल पर कब्जा करना सही होगा, क्योंकि इससे भारतीय सेना बढ़ जाएगी और पीछे से कश्मीर पर चढ़ाई भी हो सकती है। कश्मीर के साथ साथ भारत के बहुत सारे बॉर्डर एरियाज पर भी पाकिस्तान का कब्जा हो जाएगा।
अप्रैल उन्नीस सौ पैंसठ पाकिस्तानी फौज ने गुजरात के कच्छ में अपना फैलाव शुरू किया। आधा कच्छ पाकिस्तान की गिरफ्त में आ चुका था। पाकिस्तानी फौज ने आधे कच्छ पर अपना धावा ठोक दिया। भारतीय सरकार के लिए एक और चिंता का विषय अब यह बन चुका था। पाकिस्तानी फौज पर आक्रमण करना जरूरी बन गया। भारतीय सेना ने सर्च ऑपरेशन शुरू किया, परंतु समस्या यह थी कि कच्छ के कई सारे गांव में पाकिस्तानी सेना छुपी हुई थी और उन सभी को ढूंढना मुश्किल हो चला था। पाकिस्तान सीज फायर के ऑर्डर का इंतजार कर रहे थे, क्योंकि सीज फायर से जो सेना जहां पर है वहां पर ही रह जाएगी और कच्छ पाकिस्तान की मुट्ठी में। जगह जगह पर फैली पाकिस्तानी सेना भारतीय सेना पर हमला कर रही थी, जिसकी वजह से टेंस सिचुएशन बढ़ती जा रही थी। समय बहुत ही कम था और पाकिस्तानी सेना को कच्छ से खदेड़ना भी जरूरी था। परंतु समस्या वही कि इतने बड़े विस्तार में दुश्मनों को कैसे लोकेट किया जाए। भारतीय सेना कच्छ में एक ऐसे आदमी की तलाश कर रही थी जो हर चप्पे से वाकिफ हो, परंतु भला युद्ध के इस भयंकर नगाड़े में जान की बाजी लगाने वाला कौन और कहां मिलेगा। परंतु बहुत जल्द भारतीय सेना की यह खोज पूरी हुई। इस काम के लिए कच्छ का एक ऐसा वीरपुत्र खड़ा हुआ जो कच्छ के चप्पे चप्पे से वाकिफ था और अपनी बाज जैसी नजर पूरे गांव और रण पर रखता। जान की कोई परवाह इस वीरपुत्र को न थी, क्योंकि मौत से उनकी आंख मिचोली पहले भी हो चुकी थी। भारत मां के इस वीर पुत्र का नाम था रणछोड़ दास रबारी उर्फ रणछोड़ दास पगी। कौन थे रणछोड़ दास पगी और किस परिस्थिति ने उन्हें बहादुर बनाया? इस प्रश्न के उत्तर के लिए वक्त को थोड़ा पीछे लिए चलते हैं। रणछोड़ दास सवाभाई रबारी का जन्म साल उन्नीस सौ एक सिंध प्रांत के थारपाकार जिले में हुआ था। रणछोड़ दास जी अपने गांव में खेती का काम कर रहे थे और परिवार की इससे आर्थिक परिस्थिति अच्छी थी। साल उन्नीस सौ सैंतालीस एक ऐसा समय आया जिसकी कल्पना किसी को भी न थी, और वह था भारत का बंटवारा। रणछोड़ दास जी का गांव पाकिस्तान के हिस्से में चला गया। पूरे शहर में दंगे हुए और हजारों हिंदुओं का धर्म परिवर्तन हथियारों के जोर पर होने लगा। लाखों की तादाद में लोग भारत के तरफ पलायन करने लगे। रणछोड़ दास जी जानते थे कि हिंदुओं के इस कत्लेआम से उनका परिवार अछूता न रहेगा। धर्म परिवर्तन का दबाव उनके परिवार पर भी पड़ा, परंतु रबारी वंश में जन्मे रणछोड़ दास जी मृत्यु को गले लगा सकते थे, लेकिन अपने संस्कार की बलि चढ़ना उन्हें मंजूर न था। अपने परिवार और गांववासियों की जान बचाकर भारत चले जाने का निर्णय लिया। भारत आते ही सभी शरणार्थियों की तरह उनकी भी आर्थिक स्थिति ठीक न थी। परिवार का गुजारा भी अब उन्हें ही चलाना था।
रणछोड़दास जी की एक खासियत थी कि वह जहां भी रहते थे वहां की आबो हवा को पूरी तरह से समझ जाते। क्षेत्रफल, वहां का भौगोलिक ज्ञान और वहां के रह रहे लोग की जान परख भी रहती। शक्ल और स्वभाव से पहचान जाते कि इंसान उनके गांव का है या कहीं बाहर का। रणछोड़दास जी की यह काबिलियत वहां के लोकल पुलिस से बनासकांठा तक के पुलिस अधिकारियों से छुपी नहीं। वहां के पुलिस ने रणछोड़दास जी को पगी की जिम्मेदारी दी। पगी एक गुजराती शब्द है जिसका मतलब होता है वॉचमैन अथवा ट्रैकर। बस यहीं से लोग उन्हें रणछोड़दास पगी के नाम से जानने व बुलाने लगे। बॉर्डर पर रणछोड़दास जी के कड़क पहरे की वजह से दुश्मन देश के जासूस पकड़े जाते। रणछोड़दास पगी रेगिस्तान पर गुजरे ऊंट के पैरों के निशान से समझ जाते कि उस पर कौन और कितने वजन का सामान लदा हुआ होगा। ऐसे जानकारी के दम पर दुश्मन देश के घुसपैठियों को पकड़वाने में रणछोड़दास जी हमेशा कामयाब रहते। साल उन्नीस सौ पैंसठ पाकिस्तान फौज ने कच्छ के आधे से ज्यादा हिस्सों पर कब्जा कर लिया, जिसमें कंजरकोट भी शामिल था। कच्छ के अलग अलग विस्तारों में भारतीय फौज पर हमला हुआ, जिसमें सौ से अधिक जवान वीर गति को प्राप्त हुए। भारतीय फौज अगर चाहती तो कुछ ही घंटों में खदेड़कर दुश्मनों को मार सकती थी, परंतु दुश्मन अलग अलग विस्तार गांव में फैला हुआ था और इससे आम नागरिकों के जान को खतरा पहुंच सकता था। ऐसे परिस्थिति में दुश्मन सैनिक भी बेस बदलकर कच्छ वासियों की तरह दिखकर भारतीय फौज की खबर रखता जा रहा था। ऐसी परिस्थिति में स्थानीय पुलिस अफसरों ने रणछोड़दास जी को भारतीय फौज के पास ले गए। भारतीय फौज रणछोड़दास जी के कौशलता से पूर्ण रूप से परिचित नहीं थे। रणछोड़दास जी ने वहां के अफसरों को आश्वासन दिया कि वह उनके काम के बीच में नहीं आएंगे और अपने आदमियों के साथ दुश्मनों का पता लगाते रहेंगे। रणछोड़दास जी जानते थे कि दुश्मन गांववासियों की तरह ही कपड़े पहने होंगे। उन्होंने तीन चीजों का ध्यान रखा। पहली बात, रात के अंधेरे में दस से ज्यादा आदमियों का दल इकट्ठा हो तो पक्का वह पाकिस्तानी सैनिक ही होंगे, क्योंकि युद्ध के इस परिस्थिति में कोई भी गांव का आदमी अपने घर से बाहर नहीं निकलेगा। दूसरी बात, भारतीय सैनिकों को देख उन्होंने ऑब्जर्व किया कि कमर पर हाथ हो, सीधे खड़े हो या उनके पास बैग हो, अगर यह सब साम्यता हो तो चांसेस खूब ज्यादा हैं कि वे सैनिक ही होंगे। तीसरी बात कि जाहिर स्थान पर एक दूसरे से बात करने के लिए कान में फुसफुसाना या ज्यादातर इशारों में बात करना अथवा भाषा में बदलाव, यह भी उस आदमी के दुश्मन होने के संकेत हैं। बस इन बातों को ध्यान में रखते हुए रणछोड़दास जी ने काम करना शुरू कर दिया। यहां तक पशुओं तक का भी मूल्यांकन किया। रणछोड़दास जी को सफलता मिलती जा रही थी। करीब बारह सौ पाकिस्तानी सिपाहियों के स्थान का पता लग गया। फिर क्या, भारतीय फौज ने बड़े स्केल पर ऑपरेशन किया और दुश्मनों को मारकर कच्छ से खदेड़ भगाया, परंतु मुसीबत अभी भी खत्म न हुई।
Kutch से मिली असफलता के बाद पाकिस्तान फौज ने ऑपरेशन जिब्राल्टर से कश्मीर में घुस गई और फिर पंजाब राजस्थान बॉर्डर पर भी घुस गई। इसके बाद साल उन्नीस सौ पैंसठ खूनी युद्ध का आगाज हुआ। इस युद्ध में पाकिस्तानी फौज आम नागरिकों पर हमला करने लगी। यहां तक पाकिस्तानी एयरफोर्स ने गुजरात पर हमला करना शुरू कर दिया। उन्नीस सितंबर उन्नीस सौ पैंसठ गुजरात के चीफ मिनिस्टर बलवंत राय मेहता के प्लेन पर अटैक किया। पाकिस्तानी एयरफोर्स पायलट कैस हुसैन ने मुख्यमंत्री के प्लेन को गिरा दिया, जिसमें मुख्यमंत्री और उनके पत्नी की मृत्यु हुई। गुजरात फिर से समस्याओं से घिर गया, लेकिन रणछोड़दास जी के कड़े पहरे ने कम से कम पाकिस्तानी फौज को तो घुसने नहीं ही दिया। साल उन्नीस सौ पैंसठ युद्ध में भारतीय सेना ने वीरतापूर्वक पाकिस्तान फौज को भगाया और इतना ही नहीं, घुसपैठियों के घर यानी कि लाहौर तक घुसकर विजय का पताका लहराया। साल उन्नीस सौ इकहत्तर भारत पाकिस्तान युद्ध अपने चरम पर था। अग्रेसिव मिलिट्री ऑपरेशन से कोई भी बॉर्डर एरिया अछूता न था। ऐसे विकट परिस्थिति में जरूरी बन जाता है बॉर्डर एरियाज पर स्थित दुश्मनों का सफाया। गुजरात में स्थित भुज एयर स्टेशन द्वारा इंडियन एयरफोर्स के एयरक्राफ्ट उड़ान भरकर दुश्मन पर हमला कर भारतीय फौज को प्रॉपर सपोर्ट देते थे। आठ दिसंबर उन्नीस सौ इकहत्तर की रात पाकिस्तान एयरफोर्स ने भुज एयरबेस पर एयर स्ट्राइक की। चौदह नेपलम बॉम्ब से एयर स्ट्रिप को पूरी तरह से तबाह कर दिया। एयर स्ट्रिप के तबाह हो जाने पर इंडियन आर्मी को एरियल सपोर्ट मिलना मुश्किल हो चुका था। एयर स्ट्रिप को वापस बनाना जरूरी हो चुका था क्योंकि पाकिस्तानी एयरफोर्स गुजरात में आसानी से प्रवेश करके नागरिकों पर हमला किए जा रहा था। इस कार्य में भुज की तीन सौ वीरांगनाओं ने हिस्सा लिया और उनके हौसले एवं सुरक्षा प्रदान करने की जिम्मेदारी SQUARDON LEADER VIJAY KARNIK की थी। VIJAY KARNIK की समस्या एक और थी और वह थी पाकिस्तानी घुसपैठ। इस समस्या को सुलझाने के लिए रणछोड़दास जी तैयार थे। रणछोड़दास जी की नजर दुश्मनों पर थी और गतिविधियों का पूरा हिसाब वे भारतीय सेना को पहुंचाते थे। SQUARDON LEADER VIJAY KARNIK की देखरेख में एयर स्ट्रिप का पुनर्निर्माण शुरू हुआ। तीन सौ भुज महिलाएं और उनकी सुरक्षा में SQUARDON LEADER VIJAY KARNIK, पचास भारतीय वायु सैनिक, साठ डिफेंस सिक्योरिटी पर्सनल ने मिलकर एयर स्ट्रिप का पुनर्निर्माण सिर्फ बहत्तर घंटों में पूर्ण किया। इसके बाद भारतीय वायुसेना ने दुगनी प्रहार से पाकिस्तानी फौज पर जवाबी आक्रमण किया और युद्ध विजय के प्रमुख कारण बने। दूसरी तरफ रणछोड़दास जी द्वारा दी गई प्रॉपर मिलिट्री इंटेलिजेंस ने भी युद्ध में अहम भूमिका निभाई। भारतीय फौज उन्नीस सौ बासठ की हार से बहुत कुछ सीखा। उन्नीस सौ पैंसठ, उन्नीस सौ इकहत्तर और उन्नीस सौ निन्यानवे जहां दुश्मन देश पाकिस्तान फौज को संयुक्त अरब, अमेरिका और चीन का सहयोग मिला, तो दूसरी तरफ भारतीय फौज को इजराइल और रशिया का कुछ हद तक सपोर्ट मिला, परंतु फिर भी तीनों युद्ध में पाकिस्तान बुरी तरह से हारा।
रणछोड़ दास जी की सेवा इन दो युद्ध में समाप्त नहीं हुई। उन्नीस सौ इकहत्तर युद्ध के बाद भी अपनी अमूल्य सेवाएं भारतीय फौज को प्रदान की। भारत के पूर्व थल सेना अध्यक्ष और field marshal Sam Manekshaw Ranchhod Das ji के कार्यकुशलता से बेहद प्रभावित थे। रणछोड़ दास जी से उन्होंने मुलाकात की और तीन सौ रुपए नगद भेंट दी। बी एस एफ ने उनके नाम से आउटपोस्ट भी बनाया। आज भी रणछोड़ दास जी के आशीर्वाद से बी एस एफ वहां कार्यरत है। भारतीय सरकार की तरफ से रणछोड़ दास जी को संग्राम मेडल, पुलिस मेडल और समर मेडल से सम्मानित किया। उन्नीस सौ पैंसठ इकहत्तर जैसे युद्ध बाहर से भारतीय फौज जरूर थी, परंतु पर्दे के पीछे रणछोड़ दास जी रबारी, रविंद्र कौशिक जैसे हजारों नागरिकों ने अपने जान की बाजी लगाकर भारत के युद्ध विजय का अभिन्न हिस्सा बने। भले ही इनके पास फौजी वर्दी न हो, परंतु साहस किसी फौजी से कम न था। खुद का नाम इतिहास के पन्नों पर चमकाने की होड़ न थी, परंतु हमने उनको सही दर्जा उस समय नहीं दिया। आज इन वीर और वीरांगनाओं से हम मोशन पिक्चर्स, डॉक्यूमेंट्री प्रोजेक्ट्स द्वारा परिचित हो रहे हैं, परंतु असली विजय हमारे इतिहास की तब होगी जब इन सभी महानुभावों के नाम हमारे एजुकेशन सिस्टम्स के बुक में शामिल हो, जिससे आने वाली पीढ़ी को भारतीय फौज के साथ देश की एकता और अखंडता पर गर्व हो। बहुत जल्द Ranchhod Das ji, squadron leader Vijay Karnik और भुज की तीन सौ महिलाओं की वीरता के प्रसंग को Bhuj the pride of India movie द्वारा अच्छे से जानेंगे। मिलते हैं अगले वीडियो में वीरता और शौर्य से भरी कहानी के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।